पाकिस्तान और इंग्लैंड का फाइनल मैच है टुमारो एक बज के तीस पी एम पर कल मैच होगा। पाकिस्तान और इंग्लैंड का मैच बहुत ज़बरदस्त होगा, जिससे कोई भी इसमें जीत सकता। हम आपको बताने जा रहे हैं कि पाकिस्तान इंग्लैंड पर भारी है या नहीं। पिछले मुकाबले में पाकिस्तान तीन जीता है और इंग्लैंड सात जीता है, क्योंकि इंग्लैंड पाकिस्तान के वहाँ खेलने गई थी। तब पहला मैं अभी आपको हम बताने जा रहे हैं कि हाँ ये England tour of Pakistan, England जब गई थी पाकिस्तान में खेलने के लिए, वहाँ पे क्या हुआ था मैं आपको बता रहा हूँ। जो वहाँ पे पाँच टी ट्वेंटी मुकाबले हुए थे, उसमें से थी पाकिस्तान और इंग्लैंड के बीच में। अभी आपको हम फ़र्स्ट टी ट्वेंटी बता रहे हैं, एक तो हाँ ये पाकिस्तान एक सौ अट्ठावन रन बनाए थे सात विकेट पे बीस ओवर में, लेकिन इंग्लैंड ने बैटिंग सेकंड बैटिंग करके एक सौ साठ रन बना दिए थे। इसमें से Philip Salt, Hale, David Malan, Duckett, Harry Brook, Moeen Ali. और पाकिस्तान की बात करें तो मोहम्मद रिजवान, BabarAzam और हैदर अली, मकसूद, इफ्तिखार अहमद, मोहम्मद नवाज़, कुजिद शाह और निशान शाह। दो बैटिंग जो पाकिस्तान की बहुत अच्छी है, क्योंकि इंडिया को जब इंडिया से मैच हुआ था पाकिस्तान के ख़िलाफ़, तब पाकिस्तान ने एक सौ एक सौ उनसठ रन बनाए थे और इंडिया के भी विकेट गिर गई, इंडिया चेस कर गई थी। उसमें बहुत अच्छा मैच हुआ था, बड़ा रोमांचक, बड़ा मज़ा आया था पाकिस्तान और इंडिया के बीच में। अब आपको मैं बताने जा रहा हूँ कि इंडी पहले इंग्लैंड छः विकेट से जीता, फिर इंग्लैंड एक सौ निन्यानवे रन पाँच विकेट पर बनाए, लेकिन पाकिस्तान दो सौ तीन रन बना के जीता। इसमें कौन सबसे ज़्यादा रन मारा था? मोहम्मद रिजवान अट्ठासी और BabarAzam एक सौ दस रन छियासठ बॉलों में ग्यारह चौके पाँच छक्के की मदद से एक सौ छियासठ की स्ट्राइक रेट से उन्होंने बैटिंग की थी। और रिजवान एक सौ अट्ठासी रन रिजवान ने बनाया था इक्यावन बॉल में पाँच चौके और चार छक्कों की मदद से एक सौ बहत्तर point five five strike rate गत से बैटिंग की थी। तो इसमें कहा जाता है कि इसमें पाकिस्तान टीम अच्छी है क्योंकि फ़ाइनल में पहुंची है और इंग्लैंड भी अच्छी है, वो भी फाइनल में गई है। तो पहला मैं पहला जो मुकाबला हुआ था पाकिस्तान इंग्लैंड के बीच में छः विकेट से इंग्लैंड जीता, फिर दस विकेट से पाकिस्तान जीता, फिर तिरसठ रनों से इंग्लैंड फिर जीता, फिर तीन रनों से। ये मैच जो हुआ था बहुत अच्छा हुआ था। मैं अपने चैनल इंडिया क्रिकेट पे लाइव दिखाता हूँ मैच, आप सबको देखना है तो कल टुमारो वन एक बजे आप हमारे चैनल क्रिकेट इंडिया क्रिकेट से जुड़े और लाइव मैच जैसे इंडिया जैसे इंडिया पाकिस्तान का मैच हुआ था उसमें हमने लाइव मैच दिखाया था। और कल मैच पाकिस्तान और इंग्लैंड का होगा फाइनल मैच, आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं और लाइव मैच देख सकते हैं। फिर पाकिस्तान ने तीन रनों से जीता, फिर पाकिस्तान छः रनों से इंग्लैंड जीता, फिर इंग्लैंड जीता। इससे ये कह सकते हैं कि इंग्लैंड भी टीम अच्छी है और पाकिस्तान भी टीम, क्योंकि दोनों फाइनल में पहुँची हैं।
और दोनों अच्छी टीमें हैं। तो कल मुकाबला होगा, मैं आपको अभी दिखाने जा रहा हूँ कि कल मुकाबला कितने बजे होगा। मुकाबला होगा जो एक बज के तीस पी एम पर होगा, मैच स्टार्ट होगा। पाकिस्तान यहाँ पे एक दो तीन चार जीती है और इंग्लैंड भी चार जीती है। इसमें देखते हैं कौन कैसे जिम्बाब्वे के, जिम्बाब्वे से हार गई थी पाकिस्तान, वो भी बहुत अच्छा मैच हुआ था, बड़ा मज़ा आया था उसमें देखने में। और ये मैच ये मैच तो पानी की वजह से आयरलैंड को जीता दिया गया, जीता दिया, जीत गया था पाँच रनों से, क्योंकि उसके जो पावर प्ले में रन थे वो अच्छे थे। इंग्लैंड से तभी उसे पाँच डकवर्थ नियम के अनुसार से उसे पाँच रन से विजयी किया था। फाइनल मैच कल का मैच जो होगा बहुत अच्छा होगा। कल की इलेवन देखें तो स्क्वाड में पाकिस्तान में BabarAzam खेलेंगे, शादाब खान खेलेंगे, हैदर आसिफ अली आसिफ अली नहीं खेलेंगे, हैदर अली देखिए हैदर अली हैदर अली भी नहीं खेलेंगे। ये कौन भाई हैं, हैरिस रऊफ ये खेलेंगे और ये तो खेलेंगे, ये बैटिंग बहुत अच्छी करती है, ये भी खेलेंगे। और उनकी जो टीम होगी वो सेम टीम होगी। और इंग्लैंड की बात करें तो इंग्लैंड की बात में तो आर ट्रॉफी ये तो इंजर्ड हैं, मार्क वुड भी इंजर्ड हो, क्रिस वोक्स खेलेंगे, हेल्स तो खेलेंगे, डेविड रिले नहीं खेलेंगे, बेन स्टोक्स उनके खेलेंगे, फिलिप साल्ट भी खेलेंगे, डेविड मलान चोटिल होने के कारण नहीं खेलेंगे, आदिल रशीद खेलेंगे, लिविंगस्टन खेलेगा, क्रिस जॉर्डन भी खेलेंगे, हैनी ब्रूक वो भी खेलेंगे, सेम करन जो हैं, आपको सेम सेम करन जो हैं वो भी खेलेंगे, मोइन जोस जोस होटल तो कप्तान, बहुत अच्छी बैटिंग दोनों इस समय कर रहे हैं, हेल्स और हेल्स और हेल्स और बटलर दोनों अच्छी बैटिंग कर रहे हैं। जबकि इंडिया के ख़िलाफ़ आपको भी हम फनी इसमें दिखा रहे हैं इंडिया के ख़िलाफ़ कैसी बैटिंग की थी। हाँ ये इंडिया के ख़िलाफ़ तो बटलर और हेल्स ने तो कमाल ही कर दिया। बैटिंग देखने में लग रहा था कि इंडिया मैच, इंडिया और पाकिस्तान के मैच अच्छा होगा, लेकिन बटलर और उनकी बैटिंग से क्या बताएँ, कितनी अच्छी बैटिंग की दोनों लोग, दोनों ने और मैच को जिता दिया। वहीं इस मैच में क्या बताएं आपको, राहुल पाँच बॉलों में पाँच एक चौके की मदद सौ के स्ट्राइक रेट से बैटिंग की थी। मैं रोहित शर्मा अट्ठाईस बॉल में सत्ताईस रन चार चौके की मदद। विराट कोहली बहुत अच्छा खेलते हैं। सूर्य कुमार एक छक्का एक चौके की मदद चौदह रन पे आउट हो गए थे। हार्दिक पांड्या हिट विकेट हुए थे, हिट विकेट और तैंतीस बॉलों में तिरसठ रन में बहुत अच्छी बैटिंग है। आर पंत एक चौका लगाकर रन आउट हो गए बटलर के हाथों में आर लेकिन इंग्लैंड की बात करें, जोस बटलर तो जोश जोश में होकर के इतनी ground Melbourne cricket ground Australia में जो मैच है पाकिस्तान इंग्लैंड का, अगर आपको देखना है तो प्लीज़ हमारे चैनल इंडिया क्रिकेट को सब्सक्राइब के लाइक करें और कमेंट करें।
Melbourne cricket
आप सबको कल मैच एक बजे live प्रसारण होगा इंडिया क्रिकेट यूट्यूब चैनल पर। जय हिंद, जय भारत। कल का मैच जो होगा बड़ा रोमांचक होगा पाकिस्तान और इंग्लैंड के बीच में, क्योंकि पाकिस्तान तीन, इंग्लैंड सात। बैटिंग।